तुम मुझसे रूठ न जाना, क्योंकि मेरी चाहत, मेरी मोहब्बत तुम्हारे लिए सच्ची है। अभी वक्त नहीं हुआ कि हम दोनों आपस में बिछड़ जाएं। अभी तो हम मिले हैं, अभी तो हमने बातें करनी शुरू करी हैं, अभी तो हमारा और तुम्हारा प्यार शुरू हुआ है, दोस्ती शुरू हुई है। इतनी जल्दी तुम रूठ जाओगे या रूठ जाओगी, ये हमें पता नहीं था। कोई आपका अपना आपसे रूठ गया है, दूर चला गया है, तो आपको उसको वापस बुलाना है तो क्या करें? ना वो आपका टेलीफोन उठाता है या उठाती है, ना WhatsApp उठा देखते हैं, ना रिप्लाई आता है, और कई बार तो हमें ये पता भी नहीं कि वो इस शहर में है या दूसरे शहर में है। ना दोस्त संदेशा पहुंचाते हैं, ना वहाँ से कोई संदेशा आता है। लेकिन दिल में एक उम्मीद है कि इस वीडियो को देखने के बाद शायद आपकी बात वहाँ तक पहुँच जाए जहाँ तक आपको पहुँचानी है, क्योंकि उस बात को पहुँचाने में ईश्वर आपकी मदद करने वाले हैं। कैसे? छोटा सा उपाय, मात्र दस रुपए का खर्चा, ओनली टेन रुपीज या उससे भी कम। एक गिलास पानी लें, एक साफ गिलास में पानी भरें, लोटे में भी ले सकते हैं। अब दो साबुत लौंग का इंतजाम करें। ये देखिए लौंग मैं आपको दिखाता भी जा रहा हूँ कि लौंग क्या होते हैं और इसको अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, इंग्लिश में क्या बोलते हैं, सब कुछ मैं आपको दिखाता जा रहा हूँ। दो लौंग आपको लेने हैं, दो काली मिर्च लेनी है, दो दाने इलायची के, हरी इलायची के साबुत लेने हैं और दो दाने साबुत चावल लेने हैं। ये सारी चीज़ें, एक गिलास पानी, साफ पानी, दो लौंग, दो इलायची, दो काली मिर्च और दो दाने साबुत चावल। ये सारी सामग्री को आप एकत्र कर लीजिए, मार्केट से ले आइए या आपके घर में पड़े हैं तो घर से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और साफ यानी धुले हुए वस्त्र पहनिए, स्नान करके अपने बालों को अच्छी तरीके से बनाइए। मेकअप करती हैं तो मेकअप करें, महिलाएं मेकअप करती हैं, लड़कियां हैं तो अपने आप को सजाएं संवारें, रो कर नहीं हंस कर इस प्रयोग को करना है। लड़के हैं तो वो भी हंस कर एकदम हैंडसम बनकर, देवदास नहीं बनना है, एकदम मुस्कुराते हुए। ये सारी चीज़ों को आप एक प्लेट में रख लीजिए और भगवान शिव शंकर और माँ पार्वती का ध्यान करिए मन ही मन में। और जो गिलास है पानी का भरा हुआ, इसके अंदर आपको क्या करना है वो तो मैं बताऊंगा। सबसे पहले आप शिव चालीसा का पाठ करें, शिव स्तुति करें। याद है तो अच्छी बात है, नहीं तो किसी भी किताब से शिव चालीसा पढ़ लें, शिव जी की आरती पढ़ लें, शिव परिवार की आरती पढ़ लें, कुछ भी कर सकते हैं। और अगर कुछ भी नहीं है, किताब भी नहीं है, कुछ नहीं है, तो ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय तो कम से कम 108 बार कर लीजिएगा। अब मन में ध्यान करते हुए उस व्यक्ति का जिस तक आपको अपने दिल की बात पहुंचानी है, अपनी इच्छा उसको बतानी है कि मैं क्या चाहता हूं, मैं क्या चाहती हूं, मैं तुम्हारे बारे में क्या सोचता हूं, क्या नहीं सोचता हूं। तो जिस गिलास में पानी भरा हुआ है उस गिलास में आपको क्या करना है, दो लौंग डालने हैं। सबसे पहले दो लौंग डालने और बोले मल्लिका अर्जुन महादेव की जय हो। क्या बोलना है? मल्लिका अर्जुन महादेव की जय हो, मेरी प्रार्थना स्वीकार करो। जो मैंने संकल्प लिया है जिस व्यक्ति को पाने के लिए मेरी बात उस व्यक्ति तक पहुंच जाए, ये मन ही मन आपको बोलते रहना है। फिर काली मिर्च के दो दाने लें। अभी आपने दो इलायची डाल चुके और क्या बोला, मल्लिका अर्जुन महादेव मेरी प्रार्थना को स्वीकार करें। फिर दो इलायची आपको लेनी है, वैसे ही डालनी, वो डूब जाएंगी पानी के अंदर, और बोलना है ओम कारेश्वराय महादेव, ओम कारेश्वराय महादेव मेरी प्रार्थना को स्वीकार करें। फिर आपको काली मिर्च लेनी है और बोलना है रामेश्वरम महादेव मेरी प्रार्थना को स्वीकार करें। और अंत में दो दाने चावल के लेने हैं और बोलना है बाबा विश्वनाथ मेरी इच्छा को पूरी करें, मेरी प्रार्थना को पूरी करें। अंत में आपको मां पार्वती का ध्यान करते हुए मां पार्वती से ये प्रार्थना करनी है कि मेरी ये अर्जी भोलेनाथ तक जल्द पहुंचा दें और उस जल को अपने घर में कहीं सुरक्षित रख दें। अगले दिन सुबह साफ वस्त्र पहनकर घर के पास के किसी मंदिर में जाएं और अगर सूरज जब उग रहा हो तब जाएं तो बहुत बेहतर है, नहीं तो किसी भी समय चले जाएं। सात बजे से आठ बजे के बीच में सुबह जाएं। जो जल वाला गिलास है जिसमें बाकी सारी सामग्री पड़ी हुई है उसको किसी पीपल के पेड़ या बरगद के पेड़ पर चढ़ाएं और ये ध्यान करें कि आप भगवान शिव का जलाभिषेक कर रहे हैं। फिर उसी मंदिर में जाएं, उसी गिलास पे शुद्ध जल लें, एक पुष्प डालें और उस मंदिर में जो शिवलिंग है उसका जलाभिषेक करें ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए, और अपनी प्रार्थना फिर भगवान के समक्ष रखें और नंदी नंदी भगवान के कान में अपनी प्रार्थना को बोलें और बोलें, उनसे भी प्रार्थना करें कि मेरी प्रार्थना भोले शंकर तक जल्द पहुंचाओ और मेरा काम बनाओ। और उसके बाद नमस्कार करके अपने घर, सीधे घर वापस आना है। फिर अपना नाश्ता करें, अपने काम पर जाएं, जो करना है वो करें। माँ पार्वती आपकी प्रार्थना शिव शंकर तक ले जाएंगी, नंदी महाराज आपकी प्रार्थना शिव शंकर तक ले जाएंगे और माँ पार्वती जब शिव जी को कहेंगी कुछ करने के लिए तो मना नहीं कर पाएंगे, नंदी को नाराज नहीं कर सकते। कुछ ही दिनों में आप देखिए आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। और श्रद्धा और विश्वास से करिए। जो रूठे थे वो मान जाएंगे, जिन्होंने आपको रुलाया है, जिन्होंने आपको दुख दर्द दिए हैं, अब वही आपको प्यार देंगे। जब आप उनके साथ थे तब प्यार था, जब आप रिश्ता में कोई दीवार आ गई है तो अब दुख दर्द आ गया है। अब ये दर्द भोलेनाथ दूर करेंगे। इस प्रयोग को आप करिए और देखिए आनंद ही आनंद। बस श्रद्धा, विश्वास और दिल लगाकर करिएगा। नमस्कार।